Hello beautiful girls और मेरी प्यारी family कैसे हैं आप सब अगर आप भी अपने ज़रते हुए बालों से बहुत ज़ादा परिशान हो चुके हैं आपका hair fall रुकने का नाम नहीं ले रहा कंगी करते हैं तो उसमें बहुत सारे hairs कोई raw band बानते हैं तो उसमें बहुत सारे hairs और घर में आपके hairs इध ज़ादा मजबूत और मोटा होगा क्योंकि आपने notice करा है जब हमारा hair fall होना start होता है तो हमारा बाल बहुत कमजोर हो जाता है जरा सा बालों में हाथ फेरा नहीं के बाल तूट कर हाथ में आ जाते हैं तो ऐसे में हमारे शरीन में बहुत सारे पोशतत्तों की कमी हो जाती है और वो पोशतत्त्त कई बार हम अपनी diet से पूरा नहीं कर पाते जिसके लिए हमें अपने scalp को भी potion देना पड़ता है जिसके लिए आज मैं आपके रेक ऐसा नुस्खालाई हूँ जो आपके बालों का volume बढ़ाएगा और इसके साथ आपके बालों को काला भी करेगा अगर आप भी सफेद बालों के समस्या से जूट रहे हैं तो आपके बाल नाचुली काले हो जाएगे और आपको सफेद बालों के समस्या दुबारा नहीं सताएगी तो चलिए जानते हैं इस effective सी remedy को कैसे बनाना है और कैसे इस्तमाल करना है लेकिन उससे पहले यहां पर कोई भी आपको free में नहीं देखने को मिलेगी, इसके लिए आपको fees पेकानी होगी, और fees क्या है? प्याज जो आपने लीना है वो बिल्कुल लाल रंग का लीना है, क्योंकि जो लाल रंग का प्याज होता है उसमें sulfur की मात्रा जादा होती है, जो आपके scalp से बालों की growth को जल्दी बढ़ाता है और उनका hair fall stop करता है, आपके dandruff की समस्या को खतम करता है, आपके दो मुहें क बालों की समस्या को खतम करता है, प्याज को आपने छिल कर कर दूकस कर लेना है, उसका जूस निकाल लेना है, इस जूस में आपने आड करना है एक चमच केस्टरो ओल, केस्टरो ओल इसली आपको परचून की दुकान से मिल चाहेगा, वो आप जरूर इस्तमाल करें क्योंकि यह आपके हैर फॉल को स्टॉप करता है, आपके हैर की क्वालिटी जो होते हैं, उनको बहुत अच्छा बना देता है, इसके साथ इसमें आपने आड करना है दो वाइटमिन E के कैपसूल, और साथ में आपने आड करना है एक चमच आवला पाउडर, इनको अच्छे से मिक् में अच्छे से अपने हलके हाथों से मसाज करनी है, मसाज करने के बाद अपने बालों को आपकिसी भी रोववैंड से, या क्लशर से सिक्यूर कर लिजेए, और जो जेंट्स अपने बालों में लगा रहे हैं, उनके बाल तो अलड़ी छूटे होते हैं, तो उनको के लिए लगाना है ठीक है अगर आपकी age 18 साल की है या उससे कम है तो आपको 15 मिनट के लिए enough है लेकिन 18 साल के बाद हमारी जो skin होती है थोड़ी सी harsh हो जाती है तो उसके बाद हमें क्या करना है इस mask को अपने बालों में आदे घंटे के लिए लगाना है लेकिन आदे घंटे कर सकते हैं लेकिन इस जादूई पाक को आपको कम से कम हफते में दो बार जरूर लगाना है इस से जादा बिल्कुल नहीं और एक महीना सिरफ एक महीना आप मुझे दे कर देखिए और उसके बाद आपके बालों के quality इतनी भैतरीन हो जाएगी आपके बाल जो white हो गए थे काले होने शुरू हो जाएंगे और future में आपके बाल सफेद नहीं होंगे आपके बालों में नया जान आ जाएगी शाइनी पना जाएगा और hair fall वो तो लगेगा कभी जैसे था ही नहीं तो try this and comment please share करना कि आपका experience क्या रहा क्योंकि जब आप अपना honest comment लिखते हैं तो बहु कम कर दीजे क्योंकि stress ऐसी चीज है चाहे आप जितनी मर्जी remedy लगा लें चाहे इतनी मर्जी अच्छी डाइट खा लें लेकिन आपकी aging और आपका hair fall और आपका मोटापा stress लेने से हमेशा बिगड़ता ही बिगड़ता है तो अपनी life से stress को सबसे पहले कम करिए और पानी को झाली